नमस्कार दूस्तो्, स्वागत है आप सभी का एक और नए और इंट्रस्टिंग वीडियो में दूस्तो आज की वीडियो में बात करने वाले है स्टीवन स्मीत के रिप्लेस्मेंट की यानि कि वो कौन से तीन खिलाडी है जिनको राजस्तान डॉयल्स के टीम रिप्लेस कर सकती है स्टीवन स्मीट के बदले में बात करेंगे करेंट फॉर्म को लेके सबसे पहले आप सभी इस वीडियो को लाइक किजिए शेयर किजिए अगर आप सभी हमारे चैनल को पर फर्स्ट टायम आए हो तो चैनल को जरूर से सबस्क्राइब कीजिए यहाँ पर आप सभी को रोजाना, IPL और क्रिकेट की वीडियोस मिलती रहती है सबसे नंबर वन डिप्लेस्मेंट रहेगी वो रहेगी जिम्मी निशम की बात करें करें करेंट फॉर्म की तो जिम्मी निशम का जो फॉर्म था अभी फिलाल वन डे में बहुती अच्छा चल रहा था हम सभी ने देखा एक और में पात चक्के लगाए उसके बाद गिंदबाजी भी काफी अच्छी की तो मेरे साथ सो जिम्मी निशम एक परफेक्ट रिप्लेस्मेंट है स्टीवन स्मित के बदले में क्योंकि उनके पास बैंड स्टोक्स एक बैतरीन अच्छे विकल्प है और उल राउंडर में और उनी के साथ साथ जो है अगर जिम्मी निशम भी आ जाते है तो रॉयल्स की देखा मजांसी सूपर लीग में जो हुए रिजा हेंडरिक्स ने बैक टू बैक टू सेंचुरीस लगाई और काफी अच्छे खिलाडी है रिजा हेंडरिक्स वण डे में जो हूंनेने अच्छा फॉर्म भी दिखाया और हाली में जो मजांसी सूपर लीग हुई थी उसके अंदर भी जो है इन्होंने काफी अच्छा फॉर्म दिखाया लेकिन दुर्भाग यह वर्स जो इनको था किसी भी फ्रेंचाइज ने नहीं खरेदा अपने टीम के लिए ओपन करते हैं तो ऐसे में जो है वह नीचे आके बैटिंग कर सकते हैं तो जो रॉयल्स के टीम है उनक का स्कोर किया वन डे क्रिकेट में हालेकि जो बाउंडरी स्तियों काफी छोटी थी लेकिन फिर भी 140 का स्कोर किया और गिंदबाजी में विकेट भी चटकाए तो जो परेरा है उनको बहुत ही अच्छा अनुबव है टी 20 क्रिकेट का बहुत ही लंबे-लंबे चक्के लगात करे ब्रेंडर मकलम की तो मकलम भी एक अच्छे खिलाडी हो सकते है अगर रोल्स की टीम की नजरे ब्रेंडर मकलम पर जाती है तो मकलम भी काफी अच्छे साबित हो सकते है आप सभी के साब से कौन सा खिलाडी को रिप्लेस्मेंट करना चाहिए स्मित के बदले में बताओ नीचे कमेंड करके इस वीडियो में तना ही वीडियो को लाइक किजिए शेर किजिए सबस्क्राइब नहीं किया सबस्क्राइब जल से जल कर लीजिए हसते रहे मुस्कुराते रहे और क्रिकेट खेलते रहे